हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो ऐप है उसकी लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो कैसे यूज़ करनी है आज की ऐप मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। दोस्तों आज की ऐप रहेगी आधार कार्ड से रिलेटेड। दोस्तों आधार कार्ड से रिलेटेड अगर आपको कोई भी चीज़ एडिट वगैरह करनी होती है तो इसके लिए आपको यू आई डी ए आई के ऑफिस पे जाना होता है, जो कि हर शहर में चार पांच लोकेशन पे होता है। तो दोस्तों वहाँ पे जाके आपको कुछ अमाउंट पे करना होता है, लेकिन आप ये करने के, ये ना करके आप एक और काम कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप घर बैठे चीज़ों को एडिट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों ये एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। ओके दोस्तों, यहाँ पे आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन से कहने का मतलब है दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। अभी देखिए दोस्तों इसके साथ थोड़े दिक्कत चले, चलिए मैं अपना नेट चला लेता हूँ, पर्सनल नेट से चालू करते हैं। ओके दोस्तों, दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना होता है, यहाँ पे आपको सिर्फ अपना आधार कार्ड नंबर और आधार कार्ड के अलावा जो मोबाइल नंबर कनेक्टेड है वो आपको डालना होता है, जो आपने रजिस्टर किया होगा आधार कार्ड बनवाते समय। इसके अलावा अगर आपको आधार कार्ड के लिए अप्लाई करना है तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। रजिस्टर माय आधार पे जाइएगा और यहाँ पे कोई ओटीपी आपको सेट कर देना है। ओके दोस्तों, जो ओटीपी सेट करेंगे वो आप यहाँ पे देख पाएंगे, आप सेट कर दीजिएगा। ओके ओके दोस्तों, आपको इजी तरीके से ओटीपी सेट कर देना है। ओके दोस्तों, अब क्या करना है आपको, यहाँ पे डालना है आपका आधार कार्ड नंबर। ओके दोस्तों, आधार कार्ड नंबर डाल दीजिएगा। देन ये आपसे आपका फ़ोन नंबर पूछेगा। मैं अपना आधार कार्ड नंबर डाल सकता हूँ यहाँ पे। ओके दोस्तों, आधार कार्ड डालने के बाद कैप्चा डालना है और देन ये रिक्वेस्ट ओटीपी के लिए बोलेगा। रिक्वेस्ट ओटीपी के लिए आपको कौन सा नंबर डालना है, यहाँ पे आपको वो नंबर डालना है जो आपका आधार कार्ड से कनेक्टेड है, जो आपने आधार कार्ड बनवाते समय डाला होगा। उसके बाद ये यहाँ पे रजिस्टर हो जाएगा। बैक आ जाते हैं दोस्तों। इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं अपने आधार को। ओके दोस्तों, रेगुलर आधार है, मास्क आधार है, ये सब यहाँ पे आप डिटेल डाल दीजिएगा। जैसे कि आई हैव आधार नंबर, तो आपको आधार नंबर डाल देना है यहाँ पे, और यहाँ पे भी आपसे मोबाइल नंबर मांगेगा। ओके दोस्तों, मोबाइल नंबर मांगेगा, जैसे ही आपको मोबाइल नंबर डाल देना, ओटीपी तुरंत आ जाएगा और फिर आपको यहाँ पे एंटर होने का मौका मिल जाएगा। बैक आ जाते हैं दोस्तों। ओके दोस्तों, एनरोलमेंट आईडी से भी अगर आप करना चाहें तो एनरोलमेंट आईडी से भी आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, चलिए बैक आ जाते हैं।
इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे यू आई डी रिट्रीव करनी है या फिर और भी कुछ काम करना है, जैसे कि एड्रेस वगैरह करना है। आपको एड्रेस अगर ऑनलाइन अपडेट करना है तो यहाँ पे जाके आपको सेम प्रोसेस करनी पड़ेगी। क्या करना होगा, आधार कार्ड नंबर डालना है, आपका मोबाइल नंबर डालना है, ओ टी पी आएगा। मोबाइल नंबर ध्यान रखिएगा जो ऑलरेडी आधार कार्ड से कनेक्टेड है। कहने का मतलब है जब आपने आधार कार्ड बनवाया होगा तो आपसे एक नंबर मांगा होगा, वो नंबर यहाँ पे आएगा। ओके दोस्तों, उसके अलावा अगर कोई दूसरा नंबर है तो काम नहीं बनेगा। अगर आपका वो नंबर चेंज हो चुका है, वो नंबर आपके पास नहीं है तो आपके किसी काम की ऐप नहीं है, क्यों जैसे कि ये ऐप अभी मेरे किसी काम की नहीं है। रीज़न ये है दोस्तों, आपका मोबाइल नंबर बहुत बड़ी एक अहम रोल अदा करता है आधार कार्ड के लिए। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए आपको यू आई डी ए आई के नियर बाय ऑफिस पे जाना होगा, वहाँ पे जाके आपका कुछ काम हो सकता है, वो आपका मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं। उसके लिए आपकी कुछ डिटेल वगैरह उनको चाहिए होंगी, वो आप डाल दीजिएगा। ओके दोस्तों, उनको दे दीजिएगा और यहाँ पे आप फिर से अपना एड्रेस वगैरह खुद ही ऑनलाइन अपडेट वगैरह कर सकते हैं। ओके दोस्तों, चलिए बैक आ जाते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ से कर सकते हैं। वेरीफाई आधार कर सकते हैं, verify email phone. Email phone कहने का मतलब है यहाँ पे आपको एक बार तो आपका फ़ोन नंबर डालना ही पड़ेगा, आधार मोबाइल नंबर वगैरह, तभी यहाँ पे वो वेरीफाई हो पाएगा। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा, अच्छी एप्लीकेशन है ये। ओके दोस्तों, क्यू आर स्कैनर वगैरह भी यहाँ पे प्रोवाइड है। इसके अलावा अगर आपको अपॉइंटमेंट बुक करानी है तो अपॉइंटमेंट आप बुक एंड अपॉइंटमेंट पे जाके कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अपॉइंटमेंट पोर्टल खुल जाएगा और अपॉइंटमेंट आप बुक कर सकते हैं ईजिली। ओके दोस्तों, डिटेल डाल दीजिएगा, जो भी आपकी सारी डिटेल है वो सब यहाँ पे डाल दीजिएगा। ओके दोस्तों, तो अच्छी एप्लीकेशन है ये, और ध्यान रखिएगा ये किसी प्राइवेट फर्म की एप्लीकेशन नहीं, गवर्नमेंट की एप्लीकेशन है, तो आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। माई आधार पे जाके आपको आपका ओ टी पी वगैरह डाल देना है, जो भी आप यहाँ पे सेट करेंगे। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा, एप्लीकेशन काफ़ी अच्छी है। एनरोलमेंट सेंटर आपको नियर बाय देखना है तो वो आप यहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अभी मेरे नियर बाय कोई भी एनरोलमेंट सेंटर खुला हुआ नहीं है, तो अभी यहाँ पे कुछ भी मुझे देखने को नहीं मिल रहा है। बाकी मोर में जाके और डिटेल जान सकते हैं, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट वगैरह, चैट बॉट, चैट बॉट पे जाके आप चाहें तो इनसे चैट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो काफ़ी काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। मैं लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।